आज हम बात करने वाले हैं वेदांता शेयर के बारे में। और वेदांता में आप देखेंगे जहां देखिए निफ्टी फिफ्टी में एक गिरावट थी, अच्छी खासी गिरावट, जो कि बीच में 100 पॉइंट तक भी चली गई थी, एक सौ चौंसठ पॉइंट आप देखेंगे यहाँ तो एक सौ चौंसठ पॉइंट तक की मार्केट में गिरावट हुई थी, लेकिन तब भी वेदांता जो है पॉजिटिव में ही रहा था और लास्ट में भी पॉजिटिव में बंद हुआ है शेयर। क्या कारण रहा उसका देखिए वो देखेंगे। और दो मेजर कारण हैं जो जिस कारण ये प्लस में बंद हुआ शेयर। आप देखेंगे इसे तो इसने जो है देखिए 310 के ऊपर क्लोजिंग दी है और एक point sorry one point zero one percent का इसने पॉजिटिव में रिटर्न दिया है कल। और क्या इसका मेन कारण रहा वो देखने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे पहले देखिए यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती हैं। शेयर मार्केट की पल पल की न्यूज़ यहाँ मिलती है आपको। और यदि आप paid group हमारा ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, वहाँ आप क्वेरी कर सकते हैं, ओनली व्हाट्सअप वहाँ करें। तो चलिए देख लेते हैं देखिए क्या रहे दोनों मेजर कारण। और देखिए अगर इसके हम लेवल देखें तो अब जो है इसने एक सपोर्ट बना लिया है 300 तक का। चार्ट यही कह रहा है कि 300 से नीचे अब ये नहीं जाएगा और ऊपर की ओर जो लेवल दिखा सकता है वो बहुत शानदार हो सकते हैं। पहले 322 इससे ऊपर सस्टेन करता है और अगर क्लोजिंग दे देता है 325 से ऊपर, उसके बाद आएगा 360 के टारगेट, और 360 अगर क्लोज करता है तो उसके बाद आता है फिर नेक्स्ट टारगेट चार सौ सॉरी तीन सौ अस्सी रुपये तक के टारगेट शॉर्ट टर्म में दिखाएगा। तो चलिए देख लेते हैं क्या कारण है, क्यों भाग रहा है ये। पहला कारण तो देखिए, ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि ये जो है इसने थर्ड इंटरिम डिविडेंड अपना देने की घोषणा कर दी है। 22 तारीख को मीटिंग है और इसमें जो है 30 से 40 तक के बीच का डिविडेंड यहाँ मिल सकता है और 100% 30 से तो ऊपर होगा ही, ये कंफर्म है, क्योंकि इनके रिजर्व के हिसाब से लगभग 35 रुपये के आसपास का डिविडेंड बन रहा है, तो 30 से ऊपर होगा और 40 के नीचे होगा ये डिविडेंड। और दूसरी न्यूज़ जो है देखिए, दूसरी न्यूज़ ये है कि कंपनी के पास जो कर्जा है, जो कर्जा है इनका उनसठ हज़ार बीस करोड़ का, ये वाला, इसको पूरी तरीके से कंपनी ख़त्म करने वाली है। और किस तरीके से ख़त्म करेगी ये प्लान इसका आ गया है कल, जिस वजह से ये भागता हुआ आपको दिखाई दे रहा है और आगे भी भागता हुआ दिखाई देगा। देखिए कंपनी जो है ये अपनी एक कंपनी है इनकी स्टील बिजनेस की, इलेक्ट्रो स्टील, इसको बेचने की तैयारी में है। पूरे इससे इन्हें जो इस कंपनी पर इलेक्ट्रो स्टील पर जो कर्जा है वो बारह हज़ार करोड़ का है, उनसठ हज़ार में से उनसठ हज़ार करोड़ में से बारह हज़ार करोड़ इसी के ऊपर है अकेले इलेक्ट्रो स्टील पर। तो इसको बेचकर इसका कर्ज खत्म हो जाएगा, कंपनी पे रिजर्व होंगे, फिर रिजर्व और बढ़ेंगे, तो जब इसको बेचेंगे तो बचेगा सैंतालीस हज़ार करोड़, सैंतालीस हज़ार करोड़ का कर्जा बचेगा, क्योंकि बारह हज़ार करोड़ ये बेच देंगे। फिर उसके बाद क्या होगा, ये जो सैंतालीस हज़ार करोड़ है कुछ तो देखिए कुछ पैसा इससे ही मिलेगा इसको बेचकर, तो वो रिजर्व में आएगा कंपनी के। साथ ही साथ सैंतालीस हज़ार करोड़ जो होगा रिजर्व बढ़ जाएंगे और सैंतालीस हज़ार करोड़ जो होगा इसको ये अगले दो से तीन सालों में, कंपनी ने पहले ही बोला था कि दो से तीन सालों में इसको निकाल देंगे, इस कर्जे को ख़त्म कर देंगे। कैसे करेंगे? ये अपना प्रोडक्ट, प्रोडक्शन जो है पूरे अगले तीन साल तक हर साल डबल करने की उसमें है, कोशिश में है। अभी सोलह है, सोलह से बत्तीस करेंगे, फिर तीसरे साल इस बत्तीस को ये करेंगे पचास से प्लस। कंपनी ने पहले ही दिया था कि पचास से प्लस इसको करेंगे। क्यों, कैसे होगा ये? क्योंकि अब ये जो है ये स्टील बिजनेस को छोड़कर, क्योंकि स्टील बिजनेस इन्हें लॉस दे रहा था, इसको छोड़कर ये पूरे का पूरा ध्यान अपना लगाने वाले हैं अपने खनन पर। खनन करते हैं ये, ये आपको पता ही होगा। तो सारे का सारा जो ध्यान है ये, इनका ध्यान अब सिर्फ खनन बिजनेस पर आ गया है। और देखिए कहाँ कहाँ करते हैं, मलेशिया में करते हैं, चाइना में करते हैं, यूएई में। चाइना कितना बड़ा प्रतिद्वंदी है हमारा, और वहाँ पर ये काम करते हैं, वहाँ से रेवेन्यू इकट्ठा करते हैं। और रेस्ट से ये बाईस परसेंट और इंडिया से करते हैं पैंसठ परसेंट का रेवेन्यू इकट्ठा। और साथ ही साथ देखेंगे, देखो क्या क्या काम करते हैं ये, मेटल में खनन करते हैं यार, निकल में खनन करते हैं, कोबाल्ट में करते हैं, तो बहुत ही शानदार काम ये करते हैं अपना। एल्युमिनियम में करते हैं, जो हमारा जो बैटरीज हैं उसमें एल्युमिनियम बहुत यूज होता है। लिथियम आयन बैटरी आ रही हैं और आयरन और बैटरी करके भी कोई बैटरी शायद बन रही है, उसमें भी इनका देखिए मटेरियल काम आएगा। तो सारा का सारा फोकस ये उसी पे करने वाले हैं। बहुत ही शानदार कंपनी का जो है बिजनेस होने वाला है। तो दोस्तों वीडियो देखिए पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी वीडियो आपको हमेशा यहाँ मिलती रहेंगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।